हेलो एवरिवन कैसे हो गाईज आप सब तो आज हमें पढ़ना है अपने इस चैप्टर चैप्टर नमबर एट जिसका नाम है ट्रांजिशन एंड इनर ट्रांजिशन एलिमेंट का पार्ट नमबर टू गाईज इसके पहले हमने इसी पार्ट नमबर वन में इसी चैप्टर के पार्ट नमबर वन में हमने सारी चीजे like electronic configuration d orbital किस तरीके से हमारा modern periodic table था किस तरीके से हमारा जो भी सारे elements थे उनका electronic configuration कैसा था कैसे create हुए oxidation state क्या था है ना तो सारी चीज़े हमने पढ़ी थी इसके पहले वाले part में आज हमें देखना है इनकी property हो के बारे में like मतलब हमारी metallic property या है physical property या भी आप कह सकते हो फिर किस तरीके से हमारा उनका oxidation state हमने पढ़ लिया पहले से ही ठीक है ionic हमारा जो radius है atomic radius जो भी है तो यह कैसे का increase decrease होता है फिर हमारे magnetic property हैं कुछ उनके formations तो यह सारी चीज़े आज हम पढ़ने वाले हैं ओके तो आप देख रहे हो न्यू इंडियन एरा मेना में प्रशांत आप मुझे यहां पर चाहो तो follow कर सकते हो और अगर आप कोई भी हैंड रिटर नोट्स चाहिए होंगी तो आप यहां पर अब लिक कर सकते हो और मतब कहीं से भी आप ले सकते हो आपको डिस्क्रिप्शन वाक्स में लिंक मिल जाएगी हो वहां से क्लिक करके आप लोग है डिटर नोट्स विद बेसिक कॉंसेट्स अब ले सकते हो और अगर आपको कुछ इंक्वाइरी करनी हो तो आप इमेल आडी से मुझे इमेल कर सकते हो ठीक है यह क्लास 12 के रही हमारा है चलिए स्टार्ट करते हैं गाई इस चैप्टर का इन पार्ट्स का कोई नोट्स बना के फाइदा तो नहीं होने वा को जीजिए कि पहला फस्ट ट्रांसिशन अलृमेंंट या सिरी समवह हमारी होती हो कौन से होती है देखो अभी जो ही हमारा पहला फौर्थ वारा पीरेल में हमारी 3D सिरीज आ रही थी तो यह हमारा पहला क्या शुबानट क्रीज शिरीज स कहले गा जिसमें कि स्केंडियु titanium, vanadium से लेकर के zinc तक के हमारे सारे element आते हैं, फिर हमारा second ओरा series यानि कि 4D series, फिर हमारा third series यानि कि 5D series, फिर हमारा last series यानि 6D series, तो ऐसे हमारे series कहलाएंगे ये बात या आपको समझ के रखना है अच्छे से, ओके, चलो, तो physical properties of first transition series ये बात आपको समझना है, अब देखो इसमें क्या है, भाई, जितने भी हमारे transition elements होते हैं, सबके सब metal होते हैं, कुछ property तो मैं आपको ऐसी बता जिता हूँ, metal होते हैं, तो वो हमेशा electron loss करेंगे, ठीक है, malleable, यानि कि आप इसे कितना भी लंबा खीच सकते हो, ductile होता है, forms of alloys, यानि मिश्रन जो होता है, मिश्रन है न, alloy, वो बना सकता है, तो ये बाते सारे चीज़े आपको समझने हैं, metal है, तो good connector of heat and electricity भी रहेगा, बड़ गाईस, अगर बात करों कि जिसे zinc है, cadmium है, या फिर mercury है, या मेगनीज है, इनको छोड़ करके, बहुत सारे ऐसे element है, जो कि temperature पे, perfect ambient temperature पे क्या होता है, ambient मतलब कोई बिक situation based temperature, ठीक है, तो कोई भी situation में अलग अलग जो temperature होते हैं, तो उन temperature में यह मतलब टिपिकल नहीं होते हैं, यह सारे जो element है, इनकी property यह कुछ भी कभी बद़ सकती हैं, यह बाते आपको थोड़ा समझ के रखना है, बाकी तो आपको पता यह हो कि इनकी जो metal है, तो high melting point भी होगी, और इसकी high boiling point भी होगी, यह थोड़ा सा आपको समझ के रखना है, जो कि बहुत ज़दा important था यह होगी, physical property हो के बारे में, हमारे first transition element में, तो आपको 6 point यहां से मिलके और उतना exam में लिखना है, देखो यार यह ऐसा topic है कि अगर आप इसको सुचो कि मैं पूरा पढ़ूँगा, मैं भगवान हूँ, तो फिर जाओ करो, I am sorry, आप मेरा वीडियो मत देखो, ठीक है, क्योंकि यार द बता रहा हूं, उस तरीके फिर जो बंदा मुझे follow करेगा, यह बात ध्यानक नहीं कि उसके guaranteed board में अच्छी का सिमाक्स आएंगे, board का जैसे मैं पढ़ा रहा हूं, अब आपको किस तरीके से पढ़ना है, वो आप जानो, लेकिन किस तरीके से आप board में 90 ला सकते हो, वो मैं है, मतब कितनी कितनी से हार्ड लश्चर मेलेबले सारी शीचे प्रापरटियां होगी, heat और electricity के लिए good connector है, फिरजिंग, cadmium और mercury और मैगनीस को देखके, इनको छोड़ करके और बाकी के यतने भी element है हमारे, उन सब का मतब अलगी तरीके का metallic characters या structures होती है, इनका highly melting point and boiling point हो low volatility होती है, मतब low volatile मतब ज़्यादा तर ये volatile नहीं होती है, volatile मतब क्या की जो उड़ जाता है, नहीं कि हम लोग कोई इसको spray मारती है या कुछ और करते हैं, तो थोड़े टाइम बाद हो अपने आप volatile रहता है, गाया बजाता है अपने आप, तो वही होता है volatile, तो ये बहुत इनकी volatility बहुत low होती है, ठीक है, metal नहीं तो वह रोटा केसे रहेंगे, ये आपको समझ के रखना है, चलो, अब आंगे बढ़ते है, trends in atomic properties of the first transition element, मतब भई, atomic properties में क्या मतब पहला, तो पहला atomic properties में जो हमारा मतब property है, पहला atomic और ionic radio है, अब मैं आपको बताऊं कि atomic radio क्या क्य radio है, जो भी है, दोने सेमी होते हैं, बस क्या कहलाते हैं, जान लो, suppose this is the atom, उसके अंदर ये हमारा nucleus है, और ये हमारा पुरा orbits है, ठीक है, चलो, अब देखो, तो nucleus से लेकर करके, outermost orbit तक का जो भी distance है, वो हमारा atomic radius कहलाता है, ठीक है, ये बात आपको समझे रखनी है, अब atomic radius क्या रहेगा, ये थोड़ा जान लो, कभी भी ना यार देखो, एक चीज समझना अच्छे से आपको ठीक है, जब कभी भी ना हम left से, left से right में जाएंगे, या तो हम कभी भी top से bottom में जाएंगे, ये बात आपको थोड़ा समझनी पड़ेगी, जब कभी भी हम left से right में जात आते हैं, तो orbit के number बढ़ने के वजह से, क्या होता है, कि हमारे सारे सारे जो भी structure होता है, उसका radius बढ़ता है, तो atomic radius क्या होता है, वो increase होता है, जब कभी भी left से right में जाएंगा, नई दर से ऐसा, left से right में ऐसे, जिसे कि skandium से titanium में जाएंगे, ऐसा जाएंगे ना जब कभी भी बत्म लेफ्ट से राइट में तो यहां पे क्या होता है कि आपको अच्छा इलेक्ट्राउन के नंबर बढ़तीं exactly सब्सक्राइब और बढ़ती है तो यहां पे exactly क्या होता है लेक्ट्रों से बढ़ता है आप एक बर करके चाहें तो देख लो हम जब top से bottom में जाएंगे तो orbit का number बढ़ता है और अभी अभी आपको बता है न जब orbit बढ़ेगा तो क्या होगा radius भी बढ़ जाएगा आटमेटिकली तो radius भी increase होगा यह समझ कि अच्छे से पहला trick दूसरा यहाँ पर देखो जब हम left से right में जाते हैं ऐसे तो क्या होते है number of electron बढ़ता है और जब number of electron बढ़ता है न तो radius घड़ता है आप लोगे ऐसा कैसे बोल सकते हूँ आप क्योंकि अगर बाहर हमने electron ज़्यादा डाला बाहर के valence shell में तो फिर हमारा एक और orbit extra बनना चाहिए बढ़ आपको यहाँ पर बता दूँ कि जब ज़्यादा electron यहाँ पर आते हैं ज़्यादा electron तो जो nucleus का positively charge होता है यह character यह positive charge बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है बहुत ज़्यादा इंक्रीज हो जाता है nuclear charge और यही reason है कि जो भी हमारे electrons होती है वो अंदर की तरफ क्या होते है श्रिंक हो जाती है और जब हमारे सारे electron जो outer most में घूम रहेते हैं वो अंदर shrink होते है तो हमारा orbit छोटा हो जाता है ठीक है तो यही reason है कि जब हमारा number of electron बढ़ते है न तो हमारा radius क्या होता है decrease होता है लेकिन अगर हमारा orbit बढ़ेगा तो हमारा radius भी बढ़ेगा फिर तो कितने भी electron बढ़ें लेकिन एक extra orbit यह न तो आप कितना भी अगर orbit अंदर जाएगा फिर भी इस orbit को तो क्रॉस नहीं करेगा तो अंदर नहीं रहेगा तो थोड़ा तो बढ़ा radius बनेगा ही न बनेगा तो जब orbit जादा रहेग लेफ्ट से राइट जाने में nuclear charge increase होगा यानि कि electron बढ़ रहे हैं जब बाहर electron नेगेटिव चार्ज बढ़ेंगे तो मतलब अंदर का positive charge भी बढ़ेगा न यानि वह ही हमारा nuclear charge और जब nuclear charge बढ़ेगा न यूनिट टाइम से तो क्या होगा हमारा जो भी बाहर का outer most area तो अंद Charges भी हमारा बढ़ रहा है अब बाहर जितने ज़्यदा electron उतना nucleus होने खीचेगा तो उतना ज़्यदा nucleus की ताकत बढ़ेगी तो उतना जल्द ही electron को अपने तरफ खीच लेगा तो radius कमज़र हो जाएगा कम हो जाएगा यहां पर एक graph के थुरू आपको समझाता हूं देखो सबसे पहले आता है आपको भी मालूम है सबसे पहले आता है तो जो हमारा सबसे टॉप में और जादा रहेगा उसका सारी चीज़े जो भी है ठीक है फिर इसका हमारा second पे आता है titanium यहां पर कैसा है यहां पर टोटली च्या बनेगा यहां ज्यादा बढ़ गया लेकिन और बिट दो नहीं है तो क्या होने वाला है कि जब और बढ़ गए और्बिट यहाँ पर बढ़े नहीं है और इलेट्रोन होतों नहीं है तो हमारा क्या होगा atomic radius हलका सा डिक्रीज होगा वाई विकास nuclear charge थोड़ा बढ़ेगा फिर ऐसा करते करते यहां तक आएंगे और देखो हमारा यहाँ पर हलका जिंक तक थोड़ा ज्यादा electron जादा मतब radius कम यह trick याद रखना है और अगर orbit जादा तो radius भी जादा orbit कब जादा रहेगा जब हम top से bottom में जाएंगे न उपर से नीचे और electron कब जादा रहेगा जब हम लोग left से right में जाएंगे यह trick याद रखना अब scan dium के बाद titanium आता है यादि क्या हम आप भी कहा जा रहें left से right में बड़े electron के नंबर बढ़ रहे हैं electron के नंबर बढ़ेंगे न तो यहाँ आप देखो atomic radius क्या होगा पहले वाले में 164 है दूसरे में क्या 147 है इस तरीके से हमारा atomic radius आपको समझ के रखना अच्छे से पिर similarly का है से आप से बात करूँगा अब देखो यहाँ पे क्या है यहाँ पर यह M के लिए है फिर M2 प्लस M3 प्लस यह तो आप जानते ही रहोगे न मतब कि अगर मालो M है तो एक भी electron loss नहीं किया M2 प्लस है तो 2 electron loss किया M3 मतब 3 electron loss किया प्लस मतब electron loss किया है फिर ऐसे वेनेडिया में वेनेडियम करते को 135 ऐसा करते करते आप लास्ट में 137 तक पहुंच जाओगे इस तरीके से आपको अच्छे से मिलेगा सारी चीशे जो कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और इस तरीके से आपका तो यह सबकी fix होती अपनी अपनी सबको determine करके बस लिख देना होता है तो बुक वाले नो वही किया है determine करके लिख दिया है अब याद किसको करना है बच्चों को कोई लिख कर लो याद तो करना ही पड़ेगा वरना फिर MCQ में आ जाएगा तो प्राबलम हो जाएगी तो इस मानलो कोई भी आपके समने मानलो एक element है अब electron loss करेगा मानलो एक electron loss कर रहा है या फिर एक electron gain कर रहा है अगर एक electron loss कर रहा है तो क्या बनेगा वह a plus बन जाएगा अगर एक electron gain कर रहा है तो क्या बनेगा a minus बन जाएगा यानि यह बन गया हमारा anion यह बन गया हमारा कटायन अ उसमें कितनी energy हमें लगी, कितनी amount of heat आपको provide करनी पड़ी, वही होता है आपका ionization enthalpy, understood my point, यह बात आपको अच्छे समझे रखनी है, और वैसे के लिए अगर मैं वैसे structure की बात करो तो जानते हो क्या है, structure की अगर बात करो नो तो क्या जानते हो, जो भी ionization enthalpy होती है न, exactly क्या होती है, property है जो भी आएंगी, वो property mostly similar ही होती ही, बस थोड़ा सा depend इदर दर करता है, ओके, चलो, यही सारी conditions है, और उसमें कोई बड़ी बात तो है न, जैसे कि आप जानते हो कि अभी हमने देखा कि S block और P block की जो भी property हैं होती है, ionization की, उसी के बीच में हमारा rely करता है transition element की property है, ठीक है, अब देखो, यह depend करता है कि यार कोई भी element जो भी हमारे रहते हैं, वो कौन सा bond बनाती है, अब देखो, माझलो, covalent bond कोई-कोई element बनाता है, कोई-कोई ionic bond बनाता है है न, तो यह depend करता है कि कौँसा element हमारा कौँसा bond बनाता है, तो इस चाछच के बाए हम समझते हैं, अगर मैं covalent bond कि बाग, covalent bond की बाट करता हूं, तो क्या होता है यह हर एक element है, तो यह सारे element न हपने अपने जगए में क्या करते है इनका अपना अपना ओप्धिशन स्टेट होता है for example scandium का plus two भी है और इसका plus three भी है ना एक टीटिनियम के और भी बहुत सारे plus two है plus three है plus four है सभी के अपने अपने off-fitting state होते हैं है ना तो अब देखो क्या होता है कि अगर मानों किसी भी element का lower off-fitting state तो वह basically क्या करता है आपको समझना आच्छे से बहुत जदा important भी तो वो basically ionic compound बनाता है और किसी का higher of addition state रहता है तो वो हमार क्या बनाता है covalent bond बनाता है अब इसी business पे हमारा ionization enthalpy बनती है अब आपको मालूम होगा कि जो हमारा ionic bond होते हो ज्यादा strong होते है क्योंकि इनके बीच में electrostatic force of attraction होता है और covalent bond में हमारे हमारा जो मतब बांड होता है वो as compared to ionic compound थोड़ा strong नहीं होता है तो यही reason है हमारे covalent compound के लिए कि इसकी जो ionization enthalpy होती है जो covalent bond का इस्तमाल करके bonding करते हैं या compound बनाती है उनकी ionization enthalpy जो होती हो थोड़े सी कम होती है और ionic compound सी जो बनाती है उनकी ionization enthalpy ज्यादा होती है यह reason है बस यह आपके book में बहुत ज़्यादा घुमा करें दिया मैंने वाले series का है फिर second series jarconium है ना जो भी आप मेरे को खुदी नाम बहुत सारे नहीं मालूम है क्योंकि उत्रे सारे याद नहीं करने और आपके 12 तक के syllabus में ना जितना भी दिया हुआ है तो उसा आपको समझ के रखना है तो इतने सारे आपको याद क्यों करना है मतलब देखो जितने सारे important कोई भी scientist को भी सारे नाम याद नहीं रहेंगे 108 थोड़ी याद करने होते यार याद करना ही नहीं है मतलब सीफ आपको 30 तक जरौत है मैं आपको बोल दिया ना आपके पूरे 12 में तो इसे सारे element का यहाँ पर graph बनाया हुआ है as compared to ionization enthalpy किसकी कितनी ionization enthalpy उसे volt कुछ और है प्लाडियम के कुछ और है है ना silver ही कुछ और है copper तो दूसरे series में आगा माल लो as something ऐसा आपको दिखके रखना है सारी जो भी है ठीक फिर निकल यहाँ पर है फिर ऐसा आइसा करूदर फोडिया में है ना ऐसे से आपके सामने सारी चीज़े available है तो transition metal यहाँ यहाँ पर दिया हुआ है जिसके जितने ही आयनिशन इंथालपी है उतना दिया अब आप बोलो कि यह कहां से आया तो यह तो भाई practically निकालना पड़ता है तो आप यह मत पुछो कि कहां से लिख रहे हो आप लोग है ना heat है कितना available है उसकी open depend करता है वो तो हमको practically perform करना क्या पर आफ चाहिए अगर इसएस Matele को एक लेक्टरहों थो क्या बनेगा AL प्लस अग опять ढ़். अगर जब एक लेकर चाहिए तो निकान लोगो तो क्या बनेगा it तूम बन जएगा इक और निकालने तो क्या बनेगा इलट्रॉट इंगा ऐर इसको नेक्शन तो ऱीशन आपन six thirty two है अब और electron निकालूँगा तो जादा energy और निकालूँगा और तो ऐसे करके हमारा ionization enthalpy होती है तो यह first ionization enthalpy यह second ionization enthalpy यह third ionization enthalpy कितना electrons तुम बाहर निकालके अपने atom को ionize कर रहे हो ठीक है यह बहुत important होता है तो यह सभी कि ionization enthalpy यहां पर दिया हुआ है आपको रीड करना है कर लो अब यह मत बोलना कि कहां से है क्योंकि यह practically determine होता है यह energy होती है कितना energy लगा हो थोड़ी हमको है सब्सक्राइब पता चलता है वो तो कि इनकी पहली बात तो भाई बहुत low ionization enthalpy होती है यह जो वहां पर दिया है वो लो ही थी ज्यादा नहीं है और इनका आ रहता है यहां पर vacant रहता है और यही responsible होती है यही दोनों करेक्टर low ionization enthalpy और वेकंट d orbital की यह transition element भी इनके पास ही metallic character होता है क्योंकि जब condition ऐसी आती है कि इनके orbital vacant है तो इनको electron की जरुद पढ़ती है यह खुद कभी-कभी electron यह loss कर देते है तो ऐसी condition में फिलाल यह metal है तो electron loss ही करेंगे ठीक है तो जब यह खुद loss कर देते हैं तो यह एक bond बनाती इसे कहते है metallic bond और जिस भी element के पास metallic bond होता है तो उसके पास metallic character अपने आप आते हैं मतलब कि metallic character मेंना unpaired electron होती है for example में आपको बताना चाहूंगा scandium का क्या है यहाँ पर scandium 21 है इसका electronic confusion क्या बनेगा पहले organ का लिख लो और यहाँ पर आपको क्या करोगे मतलब बहुत आसान है यार मतलब आपको एकदम थोड़ा फ़त दिमाख लगाना वास यहाँ पर दिखा भी जिसी 3D1 और यहाँ पर 4S2 ऐसे आपको बनेगा something ठीक है यह फिर क्या है याद है तो अब आदे बोल गया तो बरबाद है ठीक है तो अब देखो क्या बनता है 3D1 और यह 4S2 ऐसे something इसका electronic configuration बनता है ठीक है अब 21 है तो यहाँ में पहला फिर अगर माल ला यहाँ पर titanium का आता हो तो यहाँ में 3D2 हो जाता तो अब देखो यहाँ पर जो जो एसे एक दो तीर और एक चार पास ठीक है ऐसे बना दो अब देखो इसके तरह electron फिल करो अब देखो 3D1 में क्या है आपके पास यहाँ पर कितना है वन ही electron है न दोगे यहाँ पर हुआ यह पर एक ही electron है वो भी और वह बहुता है यह क्या है अन पेर्ड यह पेर्ड पर 24 ठीक है चलो बताओ क्या होगा तो यहाँ पर क्या करोगी पहले ए यार और गन का और यहां पर थीडी और क्रोमियम चंट यह नंबर में आता तो यहां पर चार और फॉर एस्टू इविन आपको सिखा न जिते वे नंबर में आएगा थीडी कि उपर उता देना और ला तो तीन चांध सब्सक्राइब सोन की ईतना सब्सक्राइब ना इसनλी बता रहे हैं कि कभी भी आपका अच्छा आपका सॉल क्वार्डी स्टेट में आग रिडि funding दिए सपार जर अघ्र ची वांती प्रॉपर्वर्टि नग्र यह क्यों पूंज ह merciful कि इले क्यों कोई पड़ के is अप्ड होंग कुए कर C. अब कितने नंभे ऐसंपको से अब क्पर leant to卟 यह प्रेजनट प्रिजेंट है उस विसेट हो किसी भी है मगनेटिक प्राइपके होती magnetic field apply करते हो, किसी भी element में, अगर आप magnetic field apply करते हो, उस metal के सामने magnetic field लेकर के आते हो, तो अगर हमारा वो element, माल यह object है, और इस object को आप magnetic field के पास लेकर के जारे हो, तो अगर यह object अंदर attracted हो गया, तो समझ जाना, ज्यादा attracted हो गया, यह पैरा magnetic कहलाएगा, और अगर ripple किया, मतलब यह attract ना हो करके ripple कर दिया, तो वो हमारा die magnetic substance कहलाएगा, समझ गया, और अगर माल लोग कुछ जादा ही, अगर उसने मतलब attracted किया, कुछ जादा ही attraction किया, तो वो हमारा ferromagnetic कहलाएगा, तो पैरा, die और फैरो, यह तीन तरीके के magnetic property होती किसी भी element की, अगर normal attraction हुआ तो पैरा magnetic, अगर माल लोग ripple किया तो die magnetic, जादा attraction किया तो फैरा magnetic, समझ गया, तो यह बाते आपको समझ के रखनी है, अब माल लोग जिसे कि scandium से लेका, जिंक तक हमने सारे element देखे हैं, तो उनमें फिर जो iron, कोबाल्ट और nickel है, इन यह तीनो फैरा magnetic होते हैं, यह बात आपको समझ के रखनी है, और बाकियों का कुछ आपको उससे मतलब लिए, बाकियों तो कोई भी हो सकते हैं, बट यह तीनों हमेशा से जलदी attraction करते हैं, यह real में magnet की property यह इन में दिखती हैं, अब आगे बढ़ते हैं, अब क्या होता नहीं है, कि अगर कोई भी मानलो element है, अगर उसके पास unpaid electron available है, unpaid electron उसकी पास available है, तो यह तो पक्की बात है कि उसके पास magnetic moment भी होगा, because unpaid electron spin करते हैं, आपने दिखा होगा ना, मनलो अगर एक electron है, तो इधर spin करेगा, दूसरे unpaid electron इधर spin करता है, सारे सारे electron जो प्रेजेंट होते हैं, किसी substantial metal में, वो हमेसा याद रखना कि spin करते हैं, और जो भी spin करते हैं, तो हमेसा unpaid ही रहती है, तो अगर किसी की पास unpaid electron available है, तो spin करेगा, जब इधर spin करेगा, तो magnetic moment create होगा, तो अब इसका proof तो आपके book में कहीं दिया नहीं है, और सीधा लिख दिया आपकी किताब में, अपके text book में है, कि इसका concept beyond the book है, ऐसे atomic radius में भी लिख दिया आप चाहिए, तो जा कि पढ़ लो, लिख दिया कि ये concept आपको degree भी मिलेगा, beyond the book है, इस concept भी, इस book के beyond है, मतलब इस book में आपना magnetic moment है, यह हमारा जो mu है, यह हमारा magnetic moment कहलाता है, किसी भी substance का, कितना होता है, is equal to root n into n plus 2 BM, BM तो यह unit है, bore magneton, ठीक है, यह unit है, लेकिन जो n है, हमारा number of unpaired electrons कहलाता है, और mu हमारा magnetic moment, for example, अगर मैं आप से पूछ हूँ, suppose that, अगर मैं ऐसे ही आप से पूछ लो, कि iron का बता हो, कितना होगा, जो देखो, मैं आपको बताता हूँ, iron का atomic number होता है, 26, और एकर मैं इसकी बारे में लिखने start करूँ, तो इसका electronic configuration 3D, 6, और 4S2 ऐसे बनेगा, इसका मैं अगर electronic configuration ऐसे दिखाऊँ, इलेट्रों, इलेट्रों को fill करके, तो ये दोनों तो पका field रहेंगे, ऐसे देखो, दोनों यहाँ पे पेर में एकदम field है, लेकिन जब D के पास जाओंगा, तो यहाँ पर देखना क्या बनेगा, ये थोड़ा सा आपको समझना है, ओके, देखो, अब कितने electron D के पास अवे लेवल है, 6, तो पहले है, तो हमको डाइटली भरना होता है, ऐसे, फिर हम सेकेंड राउंड में आएगे, तो कितने पाच भर दिया, और एक यहाँ में बर दिया, तो अनपेर कितने बचे, अनपेर कितने electron बचे, 4 electron अनपेर बचे, है ना, तो mu is equal to root 4 into 4 plus 2, और यहाँ पे क समझ गया, तो यह unpaid electron कैसे निकालना है, मालू में न, तो 6 है न, पहले 6 को एक एक करके भरनेगा, फिर जो बचा तो उसको अगेर पेरिंग करके भरना होता है, है न, यह आपने सीखा था structure of atom में, ऐसा, तो आप किसी का भी निकालवा सकते हो, अब मैं आपको यहाँ पे दि अब इसकेंडियम मालो 3 प्लस बोल दिया, तो मतब क्या है, कि अब इसकेंडियम का तो पहले से ही क्या होता है, 3D और 1 और 4S 2 रहता है, तो 2S से और एक, यहाँ फिर दी से निकाल है, तो यहाँ पे क्या बनेगा, 3D 0 बन गया, अब 0 यानि कि अनपेर कितने electron बाकी है, तो 3 electron जो तुमने वैसे भी निकाल दिये, तो कुछ बचे ही नहीं, सब 0, अभी देखो न, D के पास 0 है, वालब, there is no electron on D orbital, in the case of scandium 3 plus, I am not talking about scandium only, I am talking about scandium 3 plus, it means that scandium is lost its 3 electrons to other element, ठीक है, तो जब इसने 3 electron अपने पहले से lost कर दी तो जो D orbital के पास electron बहुत 0 हो गए, तो इसके पास pair की क्या, unpaired electron कुछ भी नहीं बचे इसके पास, 0 है, अगर मैं titanium की बात करूँ, तो इसके क्या बनेगा, 3D, ध्याम देनाचे से 2, 4S2, अब यह 3 plus है, मतब electron S से 2, और D से 1 electron गायब कर दिया, मतब 1 electron बचेगा, यानि कि 1 यहाँ पर क्या हो गया, हमारा unpaired, ऐसे ही vanadium का, chromium का मैं आपको बताता हूँ, मैंगनेज का क्या आएगा, यहाँ मैंगनेज का क्या होता है, 123456, अचा मैंगनेज यहाँ पर कितवे नमबर में, छटवे नमबर में, जो भी है, अपने को, अपने को atomic number या रखना है, जो भी आपका atomic number उसको आपको याद रखो, बाकी से आपको मैंगनेज का है, यह पाच्वे नमबर में आता है, मैंगनेज होमारा, देखो मैं आपको यहाँ पर दिखा भी देता हूँ, अगर आपको modern predictable में आ जाओ तो, देखो यहाँ पर, 12345, देखो पाच्वे नमबर में मैंगनेज है, समझा अच्छे से मैं जो बोल रहा हूँ, ओ मैं इसको लिख के फाइदा नहीं क्योंकि जीरो है, तब देखो इसका गर मैं बनाओं ऐसे, यह d orbital है न, ऐसे d orbital बनाओं, तो पांच ही है न, d में, तो एक भर दिया, दो भर दिया, तीन भर दिया, चार भर दिया, और यह पाच भर दिया, अब पेरिंग तो होई नहीं पा आपको इसका मिलेगा 27 something, ठीक है, 28 मिलेगा 28, ठीक है तो अभी निकल का 28 है, अब देखो आपको बताता हूं कईसी आएगा, अब निकल में क्या हो आएगा, ओर गन, 3D, आठवे नमबर में तो 8 और 4S2, है न, अब इसका देखो फिल करते हैं, पहला S orbital field होता है, हमेशा यह देखना, और यह P orbital भी हमेशा फूल रहते हैं, हमको D में सी बात करनी होती है, क्योंकि D का ही हमारा vacant orbital होता है, हमने देखा भी था, देखा था कि नहीं देखा था, याद है तो आबाद है, बोल गए तो बरबाद है, अब देखो, यहाँ पर कितने 8 है, तो पहले बरो, 1, 2, 2, 3, 4, 5, भरने का तरीका सीख लो, 5 हो गए, फिर 6, 7, 8, भर दिया, तो कितने unpaid बचे, 2 unpaid बचे, देखो यहाँ पर क्या है, निकल में 2 unpaid electron, समझा क्या, तो इस तरीके से आपको थोड़ा से दिमाग लगाना पड़ेगा, हलका फा दिमाग लगाना है, और ज्यादा कुछ करना नहीं है, समझ के रखो आप लोग इस चीच को, क्लियर हुआ कि नहीं हुआ पॉइंट, मैं जो बोल रहा हूँ, क्लियर हुआ न, तो यहाँ पर देखो, यहाँ पर क्या है, निकल के पास 2 unpaid electron है, तो बस आपको यह बनाने आना चाहिए, अब यह कैसी आएगा, जब आ है, तो यहाँ पर देखो, यह तू आपको n मिल गया, n की वेलो 2 मिल गया, यह न पर इलेक्ट्रॉन, अब फट फट इस फॉर्मिले में आओ, n की वेलो पूट करो, 2 मिला है, तो यहाँ पूट कर दो, 2 इंटो 2 प्लस 24, 4 इंटो 2, 8 हो जाएगा, अब रूट 8 की वेलो निक अब experimental value कैसे आई कि जो आप experiment perform करोगे, तो इस चीश को आप accept कर लो, और इस चीश को आप चाहे तो सब का निकाल के देख सकती हो, आपको यह यह values मिलेंगी, समझ यह कैसे आप किसी भी metal का, कैसे निकाल सकते हो, magnetic moment, तो यह important था, now आप कलर की बात करोते है, आपने दिखा हो आपको बहुत सारी transition element यह कोई भी element हो, zinc हो, copper हो, nickel हो, है न, copper तो आपने देखा ही रहेगा, zinc भी अगर देखे रहोगे, आपके lab में, chemistry के lab में, अगर आपने अच्छे से पढ़ाई की होगी, तो आपके प्राक्टिकल में, 11 में तो देखे रहोगे न, यार, इसे थोड़ी गुंडा बन थे हैं, यार, है न, चलो, तो color कैसी आता है, किसी element में color कैसी आता है, दुनिया में न, इस, दुनिया में कितना, कोई भी light, हमारा, कोई भी object, कितनी light absorb कर सकता है, वही दिखाता है, कि हमारा वो substance colored है, अगर मैं light को absorb करता हूँ, तो मैं थोड़ा सा bright दिखूँ होगा, समझ रहा, ऐसा होता है, और अगर मैंने light को absorb नहीं किया, या फिर जो भी है, system की उपर है, जितना मैं अगर visible light को absorb करता हूँ, मैं वैसा उस तरीके का बनता हूँ, ठीक है, यह बात आपको समझ के रखना है, मैं उतना ही दिखाई दूँगा, और कोई कितना absorb करेगा वो depend करता है, किसी भी object की, या light के wavelength की उपर, ठीक है, और यह जो light होती हो, तो electromagnetic radiation ही होती है, तो हम जानते हैं, है न, तो जो भी visual reason होता है, किसी भी substance का हो, कितना absorb करता है light, उसके उपर depend करता है, कोई भी color, ठीक है, और main important है wavelength, जिसे हम nanometer में major करते हैं, तो for example, यहाँ पर आ light को absorb करता है, तो 620 से लेके 580 की बीच में, या 580 से लेकर के 620 nanometer की बीच के अगर कोई भी light आई, तो उसको वो body अगर कोई भी absorb करती है, इतने बीच के wavelength माले light को, तो वो पक्का orange ही रहेगा, क्या रहेगा पक्का वो orange ही रहेगा color में, और अगर मानलों कोई substance है, अगर व nanometer से लिके 580 nanometer की बीच में कोई मिला एट को, तो उसका color yellow color ही आएगा, ऐसा करके आपको सब का याद करना है, ठीक है, कि कितने range की बीच में कौन सा color आता है, तो इक्जाम में पूछेगा कि अगर किसी substance है, और आपका 400 से लेकर की या 8 nanometer, या 8 nanometer, या 430 से लेके, कितना भ coloration guys, किसी भी substance के ligand, उसकी geometric complex property या इनके उपर depend करता है, आप बोलोगे ligand क्या है, यह मैं आपको सिखांगा, coordination compound chapter में, जो कि इसके बाद मैं लेने वाला हूँ, chapter number जो आपको आपको ना 9, ठीक है, तो उसको मैं लेने वाला हूँ guys, okay, so यह ligand वगरा, उसमें कितने होते हैं, हमारी निकलती है, यह color हमारा substance का होता है, यह बात आपको थोड़ा समझ के रखनी है, अगर मैं color of transition metal की बात करूँ, तो यह पहली बात आपको समझना है, कि पहली बात तो भाई, unpaired d electrons present होते हैं, हमारे transition element में, और d d transition भी होता है, मतलब d d और d और metal की वीच में electrons हमारे transfer भी यह सब थोड़ा सा आपको याद करना है, जो कि बहुत ज़दा important है, और ऐसा exam में आता भी यह कभी-कभी पूछता है color के बारे में, अब देखो जीसे कि मैं आप बहुत लूग color of 3D transition के बारे में, तो अगर माल लो, scandium 3 plus है, तो अगर इसका outer electronic configuration बोनों तो 3 plus, अगर देखो 3D 0 और 4S 0, तो 4S 0 को नहीं लिखे दिखा तो भी चलेगा, 3D 0 लिख दिया, तो number of 1 पर इलेटरान 0 है, और जिसका number of 1 पर इलेटरान 0 होता है, वो colorless है, तो आपको यह याद करना पड़ेगा, I am so sorry, I can't help in this, ठीक है, अब देखो इनी नेम 3 plus है, तो 3D 1 आएगा, because, यहां आपका आएगा, 3D, 2, 4S 2, अब 3 प्लस दिया, मतलब 3 लेटरान लॉस किया, 4S 2 से 2 चलेगा, और 3D 2 है तो एक चलेगा, 3D 1 बचेगा, अब जिसका 1 आगया, तो वो purple color रहेगा, है न, यह अनपेड इलेटरान की बात करना हो, तो अनपेड इलेटरान की help से भी आप पहचा इलेटरान निकाल लिया तो 3D, 2, 4S 2 तो होता ही है, दो यहां से निकालो, दो यहां से निकलो तब चार जाएंगे, मतलब 3D 0, there is no number of electrons, unpaid electrons, यहां पे 0 बन जाएगा, अब समझाना पेर कैसे 0 आ रहा है, समझ रहेगा, मतलब कि pairing नहीं हो पाएगा, आप चाहे, D में जब ए इलेटरन है ही नहीं, तो आप क्या डाल होगे, कोई नमबर अप एलेटरन ही नहीं, आप अगर 0 है, तो वो colorless है, माकी का आप ऐसे याद कर ला सभी का, आप जिसका निकालने वोले मैं, उसका आपको निकाल देता हूँ, फर एजमपल, कॉपर का निकालते, कॉपर का, ठीक अब यहाँ पर 9 दिया हुआ है, अब देखो क्या आएगा, आप लास्ट वाय और बिट में डालो, 9 इलेटरन डालो, जब आप इसमें 9 डालोगे ना, तो क्या होगा, ऐसे मतलब यहाँ निकालो, यह पूरा ऐसे field रहेगा, यह ऐसे पूरा field रहेगा, और एक ही pair of electron मिलेगा तो यह मैं 2 प्लस की बात कर रहा हूँ, यहाँ पर देखो one pair of electron मिलेगा, जिसका color blue आएगा, ठीक है, लेकिन अगर वहीं आपने copper का सिर्फ एक ही electron निकाला तो, मतलब अगर copper में से एक ही electron निकला तो यहां पर 3D10 बचेगा, यह 0 बन जाएगा, इसके पास एक भी pair नहीं ब जाला तबी, एक pair है, बज़े इस एक को भी निकाल दूँगा, तो फिर कुछ pair नहीं बचेएंगे, बाकि सब pair pair हो जाएंगे, 0 un pair electron, 0 un pair मतलब colorless, समझ गया, तो कई से un pair electron निकालते हैं, मैंने आपको सब समझा दिया है, ओके, चलो, अब चलते है, catalytic property की तरफ, exactly, catalytic property क्या होती ही, किसी भी element की हम ये जानते है, तो यार, जो catalytic property हैं होती ही न, तो कोई भी electron, कोई भी substances, कितना oxidation और reduction कर सकता है, या फिर oxidation reaction, я reduction reaction रे कोई कितना participate कर सकता है, वही हमारी property, catalytic property, और ऐसी property हमारे transition element के पास भी होती है, मतब ये भी oxidation और reduction करते है, अब देखो कटलिटिक प्रपरटी में क्या होता है कि कभी भी एक बाद आपको समझ के रखना है बहुत जदा important है यहाँ बहुत सारे ऐसे steps involved होते है अब फिल्डेशन स्टेट को change करने के लिए इसे iron, cobald, nickel, platinum, chromium इसने भी यहाँ पर element दिये हुई है यह सारे element का अपना-पना offidation state होता है यह सब यह सभी के सभी नगा करते हैं अपने-अपना offidation state को change करते हैं उसके लिए इनके पास अलग अलग तरीके की catalytic property होती है देखो हम यूज करते हैं nickel तो nickel और platinum तो अपने सुना भी होगा कि हमने catalyst के form में जब reaction करते हैं तो हम catalyst के form में nickel और platinum का इस्तमल बहुत जादा करते हैं ठीक क्योंकि इनके पास अलग अलग तदिक की catalytic property होती है मतलब reaction को catalyze करने की प्रपरटियां होती है बस यही बाती हैं कुछ नहीं अगर example के लिए बोलूँ जिसके देखो magnesium oxide है मैगनीज oxide है तो क्या होगा है यहाँ पर एक्ट से catalyst for decomposition of KCLO3 है ना ऐसी manufacture of ammonia by havers process अपके पास यहाँ पर जोग देखो molybdenum यानि की ammo है यह और यह iron है इस यूज़ेज catalyst फिर यहाँ पर थोरियम और कोबल्ट यह alloy है जब हम इसको fissure tops process से बनाते हैं यहाँ पर हमारा gasoline बनता है ने जबी तभी हमारा यहाँ पर भी हमारा यह क्या होता है catalyst के form यूज़ करती है तो इस तरीके से इनकी various type की catalytic property हैं होती है अलग अलग यह reaction पर फर्म करते हैं इसे कि iron, cobalt, nickel यह बीच बीच में जो तो transition element catalytic property वाले भी होती है मतलब यह they can used as a catalyst also they can used as a catalyst also मतलब catalyst के form में भी हम इनका इस्तमाल कर सकती है जो कि बहुत ही जदा अपने आपने एक important मतलब conditions है ओके नव हम बढ़ते formation of interstitial substances अब देखो interstitial क्या होता है पहले यह जहाल लो माल लो के सामने कोई भी एक substance है और इसका proper तरीके से structure ऐसे बना हुआ है ठीक है इसका proper structure आपका इस तरीके से आपका बना हुआ है अब इसके बीच माल लो यह पूरा क्या है माल लो copper का है ठीक है अब इसके बीच में यहाँ पे कही interstitial space में interstitial space क्या होता है कि दो particles की बीच में जो space है तो कहीं न कहीं interstitial space में जब कोई another substance आ जाए और उसके वज़े से alloy हमारा create हो जाए मतलब copper के साथ-साथ कोई भी जैसे कि OH2 आ गया मतलब कोई भी आ जाया रहा मैं तो ऐसे एक्जामपल ले रहा हूँ कोई भी यहाँ पे आ जाया तो उससे जो नया compound वन एगा उससे हम कहेंगे interstitial compound समझ रहा है तो यह हमने chapter number one में भी सीखा है जब हम lattice का formation करते है तभी interstitial spaces में क्या होता है कि अलग अलग तरिके के मतलब substances आके फिक्ष वे आते हैं फर एक्जामपल small-small item like hydrogen, carbon and nitrogen यह triap होते हैं interstitial spaces में और नया ना crystal lattice बनाते हैं ऐसे substance को interstitial compound भी कहा जाता है ऐसे अगर मैं example बनो तो जो steel है steel या फिर cast iron यह best example होते हैं iron के और carbon के बने हुए एक interstitial compound में फर एक्जामपल iron तो रहता ही है ऐसे ऐसे बड़ उसकी बीच में ना कभी-कभी carbon भी आ जाता है जब carbon आता है तो यह हमारा steel बनाएगा यह तो cast iron अगर एक बात आपको interesting fact बता दूँ जैसे कि दो iron हमारा क्या होता है उसको अपना किदर भी थोड़ा बहुत तो अगर टेंपरिचर देते हो तो वह एक बार ना क्या होता है जब पिघलने लगता है तो फिर लाल-लाल हो जाता है हमारा पुरा और उस हिसाब से हमारा जो iron है वो क्या होता है उसका मतलब बहुत ही hard होता है अगर आप चाहते हो कि वह और hard बन जाए तो आप उसमें ना कार्बन मिलाओ जितना कार्बन मिलाओ गे ना तो उसकी टीना सिटी की property है यानि की लूज होने की डक्टिलिटी होने की इधर-दर मूफ करने की property वह और कम होती है रिड्यूस होती है यानि वह और hard बनता है और hard बनते बनते एक टाइम पी होते हैं और good connector of heat and electricity भी होती है because metal सही बनते है इसके लिए अगर मैं chemical property की बात करो तो यह parental metal जैसे ही इनकी chemical property यह होती है और इनका melting point जो होता है वह बहुत ज्यादा higher होता है pure metal से भी इनकी density की अगर बात करो जो कि mass upon volume होती ही न वह density की बात करो तो यह बहुत ही parental से बहुत कम होती है और यह कभी-कभी तो chemically inert भी होते हैं और इतना hard होते हैं यतना कि diamond इतना hard यह हमारे interstitial compound कभी-कभी बन चाते हैं यह सारी चीज़ें आपको समझ के रख नहीं है नौँगाई जब हम बढ़ते हैं अंगले topic की तरह formation of alloys में अब देखो formation of alloy में हम topic को समझेंगा भी बहुत ही better condition के तरीके से अच्छे तरीके से हम इसको भी समझ लेती है तो formation of alloy में क्या क्या होता है कि alloy वो चीज़ है जैसे कि मान लोग कोई सब्स्टेंस है अब उसमें कोई और कुछ आपके मिला के बना दो तो वह आपका alloy बन जाएगा ठीक है जो alloy होता है यह होता है फेरस एक होता है नौन फेरस alloy ठीक है अब इनके बारे में समझते इग्जैक्ली दुनों क्या है फेरस अलाइए और नौन फेरस अलोई जो फेरस एलोई होता है इसमें क्या होता है कि जो भी मेटल रहेगा उससिर्फ आरन रहेगा आरन का ही मिक्षर रहेगा इसके उपर जो परसेंटेज होगा वह आरन से स्टील बनाते हो तो एंडर हुंड़ परसेंट आरन अपने लोहा ले लिया है लो छंड तो उसमें टू परसेंट भी आपका कार बन होगा थो आपका iron ही है तो उससे हमारा क्या बन गया इस्टील बन गया तो बहुत जादा ही mixing होती है मतब अगर माल लो आपने कोई iron लिया तो 50 परसेंट मिक्सिंग राएंगी अधर सबस्टेंस की यह नॉन फ्रस अलाय होते हैं मतब जिन अलोय में आप ट्रांशिशन मेटर्स को बहुत ज्यादा ही अधर दिन आयरन या किसी मतब जिसके मतब होता है आयरन ठीक है तो जब आप कुछ ऐसा अलॉय बनाओ जिसमें आयरन का इस्तमाल ही ना हो अब कॉबाल्ट का बना लो कॉपर का बना लो बड़ा आयरन मतले ना आयरन नहीं लोगे तो फिर वो नॉन फिरस कहलाएगा और आयरन लेते हो तो वो फिरस कहलाएगा समझ गया तो बस यह कंडिशन आपको सब्सक्रान रखनी पड़ेगी ओके यूजेस अफ एलॉय की बात करूँ जैसे के देखो अभी मारा ब्रॉंज है यह एक एलॉय है किससे बनता है कॉपर से और टीन से बनता है ठीक है और एक करोजन इसमें जल्दी होता नहीं रिजिस्टर करता है मेडल स्टैच्यूज ट् प्यूपरा या निकल यह सबके सब भी मशीनरी पार्ट्स विलाने में हल्प करते हैं स्टेल इस स्टील जो हमारा एक कंस्ट्रक्शन या फिर आउटर फ्यूस लैग में या अल्ट्रा हाई स्पीड वाले एयर क्राफ्ट में जो हमारे मतब एयर फोर्स के क्राफ्ट होती है उनमें भी हमारा इस्तमाल होता है अलो आइकान यह बात है आपको समझके रखने जो कि बहुत ज़्यदा इंपोर्टेंट है अपने आप तो गाइस अभी हम आगे बढ़ते हैं अब हम क्या सीखने वाले देखो जैसे कि हमारा जो पहला वाला 3D सीरीज था 3D सीरीज में क्य करो मेंट है इसका नम्स की पर्मे Sam per magnet हैं तो इनका तुमने नाम सुना होगा ये और मताल परम मंगनीज मरम अर्चां गोनीज है ये मारए 한 बनते हैं मिला करके यह दोनु है यह मारा पॉटेशन हाफ Train तो पहला देखो यहां पर चेमिकल ऑफिडेशन प्रॉपर्टी यह यह सब आपको याद करना पड़ता है देखो हम इसमें उच्छ करते हैं पोटैश इन्हें पोटैश का ही दूसरा नाम है पोटैश ठीक है अब देखो क्या होता है ना कि हम ना मेगनीज डायोकसाइड यानि MnO2 मेगनीज डायोकसाइड को बहुत खतरना तरीके से हीट करते हैं के हुए अचाहिनी पोटैश के साथ जब इसको हीट करते हैं तो अफिडाइसिंग एजेंट हमारा केसी एलो थी का हम इस्तमाल करते हैं और एसी कंडेशन के बाद जो हमारा रेच्छन मिलके आता है वह हमको मिलता है यहाँ पे डार्क ग्रीन प्रडश्यं प्रडेश्ण म्यगनेट मिलता है हमको ये बात आपको समझनी इसी को रेच्छन से हम पोते दिखाता हूं तेखो मेंगनीज डायोकसाइड पोटैश और एक भी थिर्टिकल नहीं है फिर में आपको समझा रहा हूं ठीक है तो जैसी में एफिटीक मेडियम में लोगो पुछ ऐसी डोकर ले लूँगा ठीक है और ग्रीन प्रटाइशन मेंट को इस्प्रपोर्शियोनेट टुडे मना चुंट यहां प्लबब सब्सक्राइब और था यहां पर यहां से वह थ हाइड्रोजन देते हैं तो आपसी क्या होगा यह रिडूस होएगा यहां पर यहां पर अप्षडाइस करना है यहां पर हमने हाइड्रोजन को बाहर निकाले गया और उसको वाटर रही साथ मिस्क्ष करके यहां पर हमारा पहला प्रिप्रिशन होगा किसका यहां पर मिल यहां पर कुछ नहीं चाहिए अब आगे पढ़ते हैं अना तरह प्रोसेस है अलेक्ट्रियॉट्र करेंगे तो कहा मेलेगा पर मेट और हमारा पोटाश बाहर चलाज़ जाएगा और यहां प्रिजन जो तो होता है ना वो ए-टोर्ड में वाल होता है बाहर निकलता है एतना आपको याद रुखना है ठीकल रिखेंस एप्रेक्टिकल चीज्ट इस अपर थड़ा समझना लाग कि बात करें तो दीप परपल या ब्लैक कलर्ड इनका मताब सारा तीजिए क्रिस्टल अगया रहा रहते पुरा ब्लैक इस होते है आप प्रेक्टिकल में देखो गे न तो आपको पॉटेशन पर में तो आपको प्रपल या ब्लैक में ऐसे आपको दिखाई देगा अब क्यों प्रटेशन पर में डेक ऑफिडाइचिंग एजेंट है पहली बार दुसरी बार इसे लिए और ये बहुत इना इंपोर्टेंट भी यह यहां प्यावने वाला है एसीडिक मीटियम में पैनियम चेक करते है के मनफोर के बारी में ठीक है तो बहुत इंपोर्टेंट भ अफ हैड्रोजन डाला 4 अधियाट अभर अफूर बशस sitä अब आफ्रेटोप्रेसन में अफाइच सकते हैं यहां पी क्या होगा अभी हडार से हैं यहां पर 001 लॉष डालई टाल वे यह यहां टाले बेलन्स ऑन एक एक यह दो अघीञा ओ लेंगा पनिले गा टार आउन प्लस और स्टू माइनस यह हो क्या हमारा उफ इस तरीके सा आपको साहा रेक्शन करना है अगर मैं न्यूट्रल कंडिशन की बात करूं या वीकली अल्कलाइन की बात करूं यहां पर हम क्या करेंगे यहां भी हम आयोडायट से आयोडेट बना सकती है नौट आयोडीन बनेग ठीक है तो आयोडेट बनेगा आयोडी माइनस यह हमारा आयोडेट का फॉर्मिला है और बांकि तो एमने फॉर एस्टू ओ आए दो टू मैनस ऐसे निकल जाएगा अगर हमें थियो सल्फेट की बात करूं यानि कि हैस्टू ओ टू मैनस यह हमारा एक रिक्शन यहमारा कंप मैनन ओक्साइड वह मैन मिंस मैंने मेंज है निया चार हाइड्रोजन जाएंगे तो हिस तरीके संख्षन होता जो की बहुत ही आसान असान चिंदी चंदी होती है अगर मिगें की बात करो तो यह ब리न्फ नहीं पहली बात लिए इसका यूज्ज प्रूम में होता है ऑं सैच टेस्ट में भी से इसके इसका करते हैं, लिद्सिंग एजेंट के फार में भी इसका इसका इस्तमाल होता है, वलंटरी के लिए, और हलाईड को डिडेक्शन करने के लिए या सब्सक्राइज करने के लिए भी और फुरीजिंग एजेंट क्रिंग लेते हैं पॉर्टेशंब डायखमेट का आप पर शंधा क्रुम एट क्लिए के अथ सुडियम कर्बोनेट इसका रिख्शन करेंगे सोदियम कर्बोनेट और यहां पर हमारे पास क्या पावर्ड ईसका रिख्शन करेंगे तो हमें टू एने टू टू यहाँ को सोडियम क्रोमेट मिला है कि इसी करेक्षिन हम स्थासर पॉर से करवाएंगे हम क्या मिलेगा एक इतना को समझकी रखना है जो कि सोडियम करबोनेट है sodium dichromate, sorry, sodium dichromate, यानि potention dichromate, एक ही बात होती है न, तो यहाँ पे आपको sodium dichromate मिल जाएगा, अगर आप चाहो तो N के जगाए में K का भी इस्तेमाल कर सकती हो, it's your choice, N यानि कि जो sodium है, उसके जगाए में, हर जगे यहाँ पे KK लेलो, K लेलोगे तो आपको काम बन जाएगा, यहाँ पे K लेलो, ठीक है, तो कोई potention उससे, आप चाहे तो कोई भी लेकी solve कर सकती हो, अगर मैं chemical property की बात करो, K2Cr2O7 की तो बहुत important है, यहाँ पे क्या होता है, और आप देख सकते हों कि जो हमारा I2 है, यानि कि iodine gas यहाँ बाहर liberate होती है, यहाँ पे liberate हो रही है, और K2Cr2O7, यहाँ पे 6-4 हाइडरोइड और S2SO4 को इसाथ कंबाइन करके, यहाँ पे K2SO4 बनाता है, और C2SO4 3, ऐसे हमारा creation करता है, यहाँ पे हमारा potassium dichromate बनके निकलता है, ठीक है, तो potassium dichromate को अगर आप S2SO4 reaction करवाते हो, और यहाँ पे hydrogen sulfide देते हो, तो आपको यहाँ पे potassium sulfate और CR2 sulfide यानि chromium sulfide और water और आपका sulfide, जो हमारा gas, sulfur gas, वो आपकी बाहर निकल जाती है, तो इस तरीके से हमारा chemical property होगे, CR2O7 की, तो यह सारा exam में आते हैं, अब physical property के अगर बात करो D-block में, तो जितने भी D-block element है, सब के सब में lusher shining होती है, और यह hard high density होती है, high melting point and falling point होता है, good connector of electricity, thermal connector of electricity, और बहुत जदर tensile और malleable भी होते हैं, tensile मताब कितना खीच सकते हैं, उतना, तो यह D-block के हमारे metal के बारे में, ऐसी बात करो, यहाँ पे आप लास्ट भी देख लो, chemical property, D-block इतने भी रते, यह electro positive बहुत होते हैं, बहुत जदा हैं, ओ वाले में, sodium oxide ऐसे, कोबाल्ट, copper, iron, melibdenum और आप जिंक जो दिया हुआ है, यह सब के सब बहुत इंपोर्टेंट biological वाली बाते हैं, तो stay tuned, और subscribe कर लेना, और आप comment box में जरूर बताओ कि आपो कैसा लगा, ठीक है, और मुझे चाहँ तो यहाँ पर follow कर लो, यह idea, और यह हमारा email address है, अगर चाहँ तो यहाँ पर कोई inquiry ले सकती हो, ठीक है, bye-bye.